आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही बेसिक सा टॉपिक, बहुत लोग को पता नहीं होता है और बहुत लोग ध्यान भी नहीं देते हैं। तो वीडियो टाइटल यहाँ पे देख सकते हैं, how to store transformer oil drum at site. मतलब transformer का जो ऑयल का ड्रम होता है, oil Drum को रखने का सही तरीका क्या है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। शायद मुझे ये बोलने का ज़रूरत नहीं है कि transformer में हम लोग ऑयल किस लिए यूज़ करते हैं, सभी को ही पता होगा कि transformer हम लोग ऑयल किस लिए यूज़ करते हैं। देखिए, transformer oil में हम लोग एक टेस्ट करते हैं, ब्रेकडाउन voltage टेस्ट। उससे हम लोग ये पता करते हैं कि जो transformer oil है उसके अंदर में कितना मॉइस्चर कंटेंट है, ठीक है। उसका वैल्यू भी आता है। मिनिमम जो transformer oil का bdv वैल्यू होता है थर्टी टू फोर्टी के ऊपर आना चाहिए, ये मिनिमम वैल्यू होता है। इसके ऊपर जितना रहेगा उतना सही है, ओके। और इससे वैल्यू अगर जितना कम होगा that means जो transformer oil के अंदर मॉइस्चर कंटेंट ज़्यादा है, तो उस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, ऑयल को फिल्ट्रेशन करते हैं। और इससे थर्टी से फोर्टी से अगर बहुत ही हाई रहेगा bdv वैल्यू, तो उस कंडीशन में हम लोग ये पता कर सकते हैं कि transformer oil के अंदर मॉइस्चर कंटेंट बहुत ही कम होता है। तो आप लोग अगर bdv test कैसे किया जाता है transformer oil का, वो वाला वीडियो देखना चाहते हैं, चैनल का डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा लिंक, वहाँ पे जाके देख सकते हैं। उसमें मैं प्रैक्टिकली किया हूँ कि transformer oil को bdv test कैसे किया जाता है। साइड में जो हम लोग transformer का oil Drum store करके रखते हैं, जहाँ पे transformer लगे हुए रहते हैं उसका आसपास में हम लोग ड्रम को रखते हैं, तो उसको रखने का सही तरीका क्या होता है। देखिए, अगर हम लोग ऐसे वर्टिकली रखते हैं, ऐसे खड़ा करके अगर रखते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं transformer के ऊपर में ना दो कैप दिया जाता है, यहाँ पे एक, यहाँ पे एक। प्रैक्टिकली देखे भी होंगे कि दो कैप रहता है, ठीक है। <clears throat> तो अगर हम लोग ऐसे अगर रखते हैं तो transformer oil ना उसे फुल, ऐसे फुल फिलअप नहीं रहता है transformer oil, ऊपर में कुछ ना कुछ गैप रहता है, ठीक है। तो अगर ऐसे रखने से क्या होगा, एयर से ना मॉइस्चर कंटेंट यहाँ से घुस सकता है। अगर ये जो कैप है थोड़ा सा लूज होगा, कुछ भी होगा, तो यहाँ से मॉइस्चर कंटेंट घुस सकता है, ठीक है। तो ये वाला भी तरीका हम लोग सही नहीं है, ओके। अभी नेक्स्ट जो है, अगर हम लोग ऐसे रखते हैं, हॉरिजॉन्टली रखते हैं जैसे, ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं जो दो कैप है, एक कैप ऐसे ऊपर साइड है और एक कैप नीचे साइड है, ठीक है। अगर ऊपर साइड रहेगा और यहाँ पे तो पूरा फुल नहीं रहता है transformer oil, खाली रहेगा, तो ऐसे यहाँ ऐसे होगा ऑयल, ठीक है। तो इस कंडीशन में भी क्या, यहाँ पे देख सकते हैं एयर गैप बन रहा है, तो यहाँ से भी मॉइस्चर घुस सकता है, ठीक है। तो ये भी तरीका सही नहीं होता है। और एक हम लोग देख लेते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं कि transformer oil को, transformer oil Drum को ऐसे रखा जाता है कि ये जो है दो कैप ऐसा रहेगा, ठीक है। तो इस कंडीशन में क्या होगा, ऑयल अगर इतना तक आता है, इतना गैप रहेगा, और इस कंडीशन में रखने से क्या होगा, जो मॉइस्चर कंटेंट है यहाँ से घुस नहीं सकता है। और अगर इनके जो कैप जो है अगर लीकेज रहेगा तो यहाँ से ऑयल लीक होके ग्राउंड में भी आ सकता है। तो हम लोग इससे पता कर सकते हैं कि जो कैप है ये लीकेज भी है, ठीक है। तो इससे तो क्या होगा, ऑयल बाहर आएगा, लेकिन जो मॉइस्चर कंटेंट है अंदर नहीं जा पाएगा। तो सही तरीका ये होता है transformer Drum को स्टोर करने का, ठीक है। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग टॉपिक अगर देखना चाहते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। नेक्स्ट ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो में मिलेंगे। आज के लिए इतना ही। Thanks For watching.